हेलो बच्चों, आज का टॉपिक है रेप्टाइल्स में विशिष्ट रूप से स्नेक्स में सर्पों में पाए जाने वाला विष उपकरण। जैसे कि हमने पहले पढ़ा है कि जो सर्प हैं उनको हमने दो भागों में विभाजित किया था, विषैले और विषहीन। तो विषैले सर्पों की जो विशिष्ट पहचान होती है उनमें पाए जाने वाला poison apparatus अर्थात विष उपकरण। अगर हम विष उपकरण की संरचना देखें तो मुख्य रूप से तीन भाग पाए जाते हैं विष उपकरण में, जिसमें एक जोड़ी विष ग्रंथियाँ, उनकी वाहिनियाँ और एक जोड़ी विषदंत अर्थात विष ग्रंथियाँ, उन उस विष को ले जाने वाली वाहिनियाँ और विष दंत। तो अगर इस चित्र में हम यह देख सकते हैं कि पॉइजन ग्लैंड जो होती है, विष ग्रंथि होती है, ऊपरी जबड़े के दोनों ओर उपस्थित होती हैं ये, और इनकी जो वाहिनियाँ होती हैं वे आकर विष दंत या फैंग्स में खुलती हैं। अब भिन्न भिन्न प्रजातियों में इनकी जो संरचना होती है या विभेदन पाया जाता है, प्रकृति व कार्य के आधार पर इनमें अनेक परिवर्तन पाए जाते हैं। सर्वप्रथम हम पॉइजन ग्लैंड से प्रारंभ करते हैं। तो जैसा कि बताया, पॉइजन ग्लैंड वास्तव में ऊपरी लेबियल ग्लैंड अर्थात पैरोटिड ग्लैंड, जिसे कर्णपटह ग्रंथि भी कहते हैं, की विशिष्ट रूप होती है, का विभेदन होती है और यह ऊपरी जबड़े के दोनों ओर उपस्थित होती है। अगर हम ग्रंथि की संरचना देखें तो इसमें एक कोश होता है जो कि पॉइजन या विष को संग्रहित करता है और इसके पश्चात इससे निकलती हैं वाहिनियाँ जो कि दोनों ओर के जबड़ों, ऊपरी जबड़ों के साथ जाते हुए विष दंत के गुहा में खुलती हैं। विष ग्रंथि को दोनों ओर ऊपरी जबड़े में दोनों ओर विशिष्ट लिगामेंट्स होते हैं जो कि सहायक होते हैं जुड़ने में, एंटीरियर लिगामेंट और पोस्टीरियर लिगामेंट। एंटीरियर लिगामेंट जो होते हैं वो मैक्सिला और एंटीरियर एंड जो होता है ग्लैंड का उसके मध्य उपस्थित होते हैं, जबकि जो पश्च लिगामेंट्स होते हैं वो ग्रंथि, विष ग्रंथि और क्वाड्रेट बोन जो है जॉ की उनके मध्य उपस्थित होते हैं। तथा फैन शेप जो लिगामेंट होते हैं ये ये लिगामेंट्स आप देख सकते हैं इस चित्र में। और फैन शेप्ड लिगामेंट्स जो होते हैं वो स्क्वामोजल क्वाड्रेट जंक्शन का निर्माण करते हैं। तो अब पॉइजन ग्लैंड के पश्चात में फैंग्स अर्थात विषदंत। विषदंत वास्तव में मैक्सिलरी टीथ का एक एनलार्ज या विवर्धित रूप होता है जो कि आगे से पॉइंटेड होते हैं और ये अंदर से हॉलो या खोखले होते हैं, अर्थात एक गुहा उपस्थित होती है। फैंग्स जो आ, की संरचना होती है वे छोटे और बड़े हो सकते हैं प्रजाति के अनुसार, परंतु आगे का जो आ, सिरा होता है वह बिल्कुल पॉइंटेड होता है और हुक के समान होता है तथा ये अत्यधिक कैल्सिफाइड होते हैं, दृढ़ होते हैं और ये अगर टूट जाते हैं तो पुनः उत्पन्न हो जाते हैं। इनकी संरचना के आधार पर इनको दो भागों में विभाजित किया जाता है, खुले प्रकार के व बंद प्रकार के। जैसा कि कोबरा और कोबरा में पाए जाते हैं ओपन प्रकार के, या अर्थात उनके अंदर एक गुहा उपस्थित होती है, जबकि वाइपर्स में यह गुहा हासित होती है और इन्हें बंद प्रकार के फैंग्स कहा जाता है। पोजीशन के आधार पर जैसा कि हमने बताया कि फैंग्स जो होते हैं वो मैक्सिलरी दांत जो होते हैं, मैक्सिलरी दांत का एक व्युत्पन्न होते हैं तथा इसके अतिरिक्त अन्य जो दांत होते हैं मुख्य रूप से चार प्रकार के पाए जाते हैं सर्पों में, प्रीमैक्सिला, मैक्सिला, टेरिगॉइड और पैलेटाइन। तो ये अपर जॉ का निर्माण करते हैं और डेंटाइन, इसके अतिरिक्त जो डेंटाइन है वह लोअर जॉ या निचले जबड़े का निर्माण करती हैं। तो इन संरचनाओं के आधार पर कि मैक्सिलरी के अतिरिक्त फैंग्स में और ऊपरी जबड़े की कौन-कौन सी अस्थियां विषदंत में सहायक होती हैं, इसके आधार पर अनेक जो विषदंत हैं इनके अनेक प्रकार पाए जाते हैं। मुख्य रूप से चार प्रकार हैं इस जिनका वर्णन इस प्रकार से है। यहाँ पर जो हम प्रिकर्सर यूज़, इनका पिछला भाग जो हम यूज़ करेंगे उपसर्ग के रूप में, प्रत्यय के रूप में, सॉरी लास्ट पार्ट जो है उसे हम ग्लाइफस कहते हैं। और ग्लाइफस एक ग्रीक शब्द होता है जिसका अर्थ होता है गुहा की उपस्थिति। तो सबसे फर्स्ट टाइप ऑफ फैंग जो है वह होता है सोलिनोग्लाइफस।
और सोलिनोग्लाइफस को बहुत ही सिंपली हम यह कह सकते हैं कि यह हाइपोडर्मिक निडल यानी कि जो इंजेक्शन वाली सुई होती है उसके समान होते हैं। और यह सिंगल टूथ होता है जो कि मैक्सिला का व्युत्पन्न है और आगे से इतना पॉइंटेड होता है और इसके अंदर कैविटी या गुहा उपस्थित होती है। और सोलिनोग्लाइफ जो सोलिनोग्लाइफस है यह सामान्य रूप से बिल्कुल फोल्डेड फॉर्म में माउथ के बकल कैविटी के अंदर बिल्कुल फोल्डेड अवस्था में रहता है और दंश के समय ही इसे पूर्ण रूप से खोलकर बाहर निकाला जाता है। जैसे कि इस चित्र में आप देख सकते हैं, यह विषदंत है जो रेड ब्राउन कलर का है और जैसे ही माउथ ओपन होता है यह पोजीशन से यहाँ बाहर की ओर निकलकर आ जाता है तथा इसकी जो पॉइंटेड निडल होती है वह पेनिट्रेट या छेद करने में जो भी टारगेट होता है, शिकार है, उसको छेदने में या भेदन करने में बहुत ही अधिक सहायक होती है। और सोलिनोग्लाइफस मुख्य रूप से वाइपर्स और रैटल स्नेक जो कि हाईली पॉइजनस स्नेक होते हैं में पाई जाती हैं। इसके पश्चात आते हैं Proteroglyphous type of fangs. Proteroglyphous जो होते हैं ये सोलिनोग्लाइफस की अपेक्षा छोटे होते हैं और फैंग्स और शेष जो दांत होते हैं उनके मध्य एक गैप पाया जाता है। जैसा कि इस चित्र में आप देख सकते हैं, ये प्रोटीरोग्लाइफस है, ये विषदंत है तथा शेष दांत के और विषदंत के मध्य एक गैप पाया जाता है और इस गैप को कहा जाता है डायस्टेमा। तो सोलिनोग्लाइफस की अपेक्षा प्रोटीरोग्लाइफस छोटे हैं और हमेशा सेपरेटेड रहते हैं और फंक्शनल में भी ये कंपैरेटिव टू सोलिनोग्लाइफस कम डेंजरस होते हैं और इन्हें हम पार्शियली मूवेबल फैंग्स भी कहते हैं, जो कि पूर्ण रूप से बाहर की ओर नहीं निकलते, जैसे कि स्पिटिंग कोबराज हैं या सी स्नेक्स हैं, उनमें इस प्रकार का पाया जाता है विषदंत। और मुख्य रूप से ये जो अपना विष होता है उसे इजेक्ट करते हैं बहुत ज़्यादा वेलोसिटी अर्थात बहुत तीव्र गति के साथ ये शिकार में अपने विष को भेदित करते हैं या उसको प्रवाहित करते हैं। नेक्स्ट प्रकार के जो विषदंत हैं वो होते हैं ओपिस्थोग्लाइफस। ओपिस्थोग्लाइफस के अंदर गुहा उपस्थित होती है और ये अपेक्षाकृत खोखले होते हैं और मैक्सिला के पिछले हिस्से पर यह उपस्थित होते हैं और सामान्य दा, दांतों के समान होते हैं और इन्हें ट्रू वेनम ग्लैंड के से डिफरेंट माना जाता है क्योंकि इनमें जो कोश होता है या स्टोर करने के लिए विष को संग्रहण करने के लिए जो सैक या कोश होता है वह इनमें अनुपस्थित होता है। ये ओपिस्थोग्लाइफस टाइप ऑफ जो विष दंत होते हैं सामान्यतः ये स्नेक्स इनका उपयोग उसी समय करते हैं जब ये अपने शिकार को खा रहे होते हैं, चबा रहे होते हैं। तो चूइंग के समय प्रेशर के के कारण ही इनसे विष का प्रवाह होता है। नेक्स्ट आते हैं ए ग्लाइफस। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि ग्लाइफस, जैसे कि आपको बताया था, गुहा ए अर्थात एब्सेंस ऑफ गुहा की इनमें गुहा की अनुपस्थिति होती है और ये सामान्यतः नॉन पॉइजनस स्नेक में पाए जाते हैं जिनमें कि गुहा की अनुपस्थिति है। और ये पहले तीनों प्रकार के जो हमने पढ़े हैं, सोलिनोग्लाइफस, प्रोटीरोग्लाइफस या ओपिस्थोग्लाइफस की अपेक्षा ये जो विषदंत होते हैं ये ग्रिपिंग या शिकार को पकड़ने में सहायक होते हैं। जैसे कि इस प्रकार के इस चित्र में हम देख सकते हैं कि विषदंत और अन्य दा, जो दांत हैं उनमें विभेदन करना बहुत कठिन है क्योंकि ये सामान्य दांत के समान ही होते हैं। शेष सभी में हम देख सकते हैं कि विषदंत की संरचना क्या है। सोलिनोग्लाइफस में अत्यंत पॉइंटेड, बड़े, अंदर की ओर फोल्डेड, प्रोटीरोग्लाइफस में डायस्टेमा पाया जाता है, गैप पाया जाता है अन्य दांत के साथ में। ओपिस्थोग्लाइफस में ये अपेक्षाकृत हासित होते हैं, जबकि ए ग्लाइफस में ये सामान्य दांत की भांति ही होते हैं। तो ये नॉन पॉइजनस स्नेक्स में पाए जाते हैं। अब बाइटिंग मैकेनिज्म में कि कौन-कौन सी मसल्स विशिष्ट रूप से सहायक होती हैं दंश के समय, ये मुख्य रूप से होती हैं डाइगैस्ट्रिक, स्फीनोटेरिगॉइड और एंटीरियर एंड पोस्टीरियर टेम्पोरेलिस। जैसे कि डाइगैस्ट्रिक मसल्स हैं, ये मुख्य रूप से स्कल के एक एंड पर उपस्थित और लोअर जॉ जो होता है, निचला जबड़ा, दंश के समय इसको खोलने में सहायक होती हैं, जबकि स्फिनोटेरिगॉइड जो मसल्स होती हैं ये मुख्य रूप से टेरिगॉइड जो मसल है, बोन है, उसको आगे की ओर धकेल कर मुंह को चौड़ा करने में यह सहायक होती है, जबकि अग्र और पश्च टेम्पोरेलिस जो होती हैं वो लोअर जॉ को नीचे की ओर जो क्रेनियम है उस जंक्शन पर ये वाप बंद करने में सहायक होती हैं। इस प्रकार से डाइगैस्ट्रिक, स्फिनोटेरिगॉइड और anterior and posterior temporalis muscles जो हैं बाइटिंग में या विष दंश में सहायक होती हैं। तो इस प्रकार ये संपूर्ण विष उपकरण या दंश उपकरण होता है जो कि विषैले सर्पों में पाया जाता है। यहाँ इन स्लाइड्स में डिटेल नोट्स भी दिए गए हैं, आप इनको नोट डाउन कर।